जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV India. शनिवार को देश का बजट पेश किया गया, जिसमें देश के किसानों के लिए कई तरह की बातें कही गई। उनकी आय को दोगुना करने और कृषि में नई तकनीक के इस्तेमाल पर भी बल दिया गया था।
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
और अब राजस्थान की गहलोत सरकार ने अभी केंद्र के बाद किसानों की आय और कृषि उपज को बढ़ाने के लिए कई घोषणाएं की हैं। इसके लिए कृषि प्रसंस्करण वेयरहाउस एवं कोल्ड स्टोरेज की स्थापना शामिल है। इन इकाइयों की स्थापना के लिए अपेक्स बैंक और केंद्रीय सहकारी बैंकों से आर्थिक सहायता उपलब्ध कराई जाएगी। इसके लिए गहलोत सरकार ने इकाई स्थापित करने वाले किसानों और उद्यमियों को 500 करोड़ रुपए के लोन उपलब्ध कराए जाने का ऐलान भी किया है। इसके लिए सहकारिता विभाग ने एक विस्तृत योजना तैयार कर ली है। राजस्थान के सहकारिता मंत्री उदयलाल आंजना के अनुसार किसान की आय बढ़ाने के लिहाज से प्रदेश में कृषि प्रसंस्करण, कृषि व्यवसाय एवं कृषि निर्यात प्रोत्साहन नीति बनाई गई है। इस नीति के अनुसार राज्य में स्थापित होने वाले नए एवं वर्तमान में स्थापित कृषि प्रसंस्करण और कृषि व्यवसाय में आधुनिकीकरण करने वालों को 6% वार्षिक ब्याज पर लोन उपलब्ध कराया जाएगा, जिसमें प्रत्येक इकाई पर एक लोन अधिकतम 1 करोड़ रुपए का होगा। सरकार ने सहकारी बैंकों को निर्देश दिए हैं कि किसानों एवं व्यापारियों को आवेदन के एक तय समय सीमा में लोन उपलब्ध कराया जाना चाहिए। सरकारी बैंकों द्वारा इकाइयों की स्थापना के लिए कुल लागत का 75% तक लोन दिया जाएगा। इकाई स्थापित करने वालों को राजस्थान राज्य कृषि विपणन बोर्ड की एकल खिड़की के माध्यम से सभी तरह की सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएगी। आपको बता दें कि इस नीति के तहत बैंक लोन पर आदिवासी क्षेत्रों, पिछड़े जिलों में स्थित इकाइयों, अनुसूचित जाति व जनजाति, महिला एवं 35 वर्ष से कम आयु के उद्यमियों को भी 1% अतिरिक्त ब्याज अनुदान दिया जाएगा। सरकार के इस निर्णय से कृषि उद्योगों का विकास होने के साथ ही किसानों को आपूर्ति एवं मूल्य संवर्धन श्रृंखला का भी विकास होगा। इसके राज, इससे राज्य में कृषि निर्यातकों को बढ़ावा एवं बिचौलियों से किसानों को मुक्ति मिलेगी। सहकारिता मंत्री उदयलाल आंजना के अनुसार सरकार की नीति से राज्य की विशेष फसलों जैसे जीरा, धनिया, मेथी, सौंफ, अजवाइन, ग्वार, इसबगोल, दलहन, तिलहन, मेहंदी, ताज़ा सब्जियां, किन्नूर, अनार आदि के मूल्य संवर्धन और निर्यात को प्रोत्साहन मिलेगा। इन उत्पादों की पहुंच राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होगी। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो MTTV India के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।